बिसमिल्ला रह्मान रहीम आज जो चैप्टर फॉर का जो रिमेनिंग पार्ट था हम वो डिसकस करेंगे उसमें हमने स्लॉप्स डिसकस कर लिया स्लॉप के बाद डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ लाइन डिसकस कर ली ठीक है अब उससे रिलेक्टिट कुछ चैंच स्लॉप यह दो लाइन के तर्म्हान में में डिस्टंस कैसे राइन करते हैं तो वह भी डिसकस करेंगे तो क्वेश्चन है जी पहला कि अ इस देजैंट फॉइंट माइनस एवन थर्टीन फ्रॉम दा लाइन टू एक्स प्लस वाई प्लस थर्टीन इज इकोल डू जीरो इस इस पॉइंट से इस लाइन तक का जो दिस्टन्स है वो आपको बताना है आप्षन है जी सिक्स स्केर रूट वन जिरो नाइन वीटा ऑप्षन एज एटी फिफ्टी सिक्स चारली ऑप्षन एज शिक्स्टी सेवन और डेल्टा ऑप्षन इस ट्वेलव ओवर स्केर रूट वाइन तो एक पॉइंट से एक लाइन का जो लुग डिस्टन्स बताते हैं यह प्रपेंडिकुलर डिस्टंस होता है मतलब स्पोज यह पॉइंट है जी एकस फॉन वाइवन पहले आपको फॉमुला बता तो यूजम कुन सा करेंगे और यह लाइन कर देखेंट अपको दिया गया है प्उइंट है माइनस इप तो फॉर्टीन प्लस ठाइन एंड प्लस फॉर्टीन मंत डिवाइड बाई a square plus b square a is 2 2 square is 1 4 and 1 square is 1 तो इसको simplify करें 26 minus 14 या minus 1 plus 13 is 12 divided by square root 5 तो जैसे यह formula है और कुछ नहीं है पुट करें answer मिल गए जो के 12 over square root 5 है डल्ट option में अब इसी तरह के question और भी बन सकते है जिस दो lines के दरम्यान में distance क्या होगा ठीक है ता distance between parallel lines 4x plus 3y minus 2 is equal to 0 and 4x plus 3y plus 8 is equal to 0 is distance क्या होगा जी 13 by 2 बीटा option 59 by 3 चापड़ी option 2 and delta option 12 अच्छा डिस्टन्स जो दो parallel lines में ही हो सकता है अगर lines parallel नहीं है तो distance नहीं मिलेगा आप तो parallel lines कैसे पता चलेंगी तो obviously difference होगे तो अगर स्पोर्स सी है माइनस टू तो सी डैश यहां पर एट है तो यह हो जाएगा जी माइनस एट मैगनिचूट divided by a is 4, 4 square is 16 and b is 3, 3 square is 9 तो यह हो गया जी माइनस 8, माइनस 2, माइनस 10 तो मौड में 10 हो जाएगा divided by 16, 925, 25 का square root 5 तो जब यह divide हो जाएगा तो इसका answer गया लानी है तो दो lines में अगर आपको distance find करना है तो आप यह वाला result यूज़ करेंगे ठीक है जी इसी तरह का एक और question मैं आप से discuss कर लेता हूँ यह है जी directed distance of a point minus 5 minus 6 from y-axis is option a 6 option b minus 6 option c 5 and option d is minus 5 अब distance की बात हो रही है तो distance में यह तो confirm है कि वो कभी negative नहीं हो सकता तो नहीं आपकी b option है नहीं आपकी d option है तो option सिर्फ एक ही बच रही है दो भी बच रही है a और c अब y-axis से आपको distance बताना है y-axis की equation आपको याद होगी y-axis की equation होती है x is equal to 0 यह point और यह equation है तो आप distance formula यूज़ करके निकाल सकते हैं लेकिन यह question में आपको formula यूज़ करने की जूद नहीं है अगर x-axis और y-axis देखा जाए तो यह point minus 5 minus 6 यहाँ पर होगा गही x-axis से distance का minus 5 है और y-axis से distance का कितना है minus 6 मत नीचे की तरफ है तो हमें y-axis से इसका distance तो y-axis यह वाला है तो यह वाला अगर y-axis से distance देखेंगे तो actually x-axis वाला distance बहन रहा होता है तो x-axis से इसका distance कितना है जी 5 जो के चार्दी option में दिया गया तो इसमें formula लगा सकते हैं वो भी use कर सकते हैं नहीं तो direct आप इसी तरह है अगर y-axis से distance पूछे तो x वाला point और x-axis से distance पूछे तो y वाला point रहा है तो यह दो लाइन का distance एक point से एक line का distance हो गया अब आजाते हैं जी position of a point मतब एक point की किसी दूसरे line से position के है बत्ब पॉइंट अबब है यह बिलो है इस type का अगर question आजे मतब for example the position of the point 3 minus 2 with respect to the line 3x minus y plus 1 is equal to 0 option a is above the line option b below the line option c on the line option d none of these तो इसी बात है एक point जो है line के यह बब होगा यह बिलो होगा यह उन्दा line होगा इसके लाब नहीं होगा तो इसको आपने कसे जग करना है just आपने क्या करना है point insert कर देना है point जब insert करे point अगर positive हो तो अबब होगा negative होगा तो below होगा लेकिन उससे पहले एक चीज़ का ख्याल रखना है कि y should be positive अगर y negative है तो उसको positive में convert कर ले अगर आपको y पहले ही positive दिया गया है तो direct point पूट कर दें अगर y negative है तो point पहले y को positive करें फिर point पूट करें अब जब point इतर पूट करेंगे तो यह कितना हो जाएगा तो वह actually क्या आएगा below the line अगर positive आए तो above the line negative आए तो below the line और अगर zero आजाए zero वाले case में क्या आएगा वह on the line होगा ठीक है जी उसके बाद जो question है एक और question discuss कर लेते हैं उसकी का determine the ratio find alpha if 2x minus alpha y plus 3 is equal to 0 4.3 में 4.4 में जितने भी different types के question है मैं वह आप से discuss कर रहा हूँ ठीक है बाकी chapter 4 बहुत असान है अगर आपको forms याद हैं यह conditions याद हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा question होगा जो आप and नहां कर पाएं ठीक है यह mostly तक्रीबन सारे बचे ही कर लाते हैं बस चोटी चोटी चीज़ें आपको याद रख लिए option a 13 option b plus minus 2 option c plus minus 5 and option d plus minus 1 lines concurrent का मतलब है वो एक ही point से pass कर रही है एक ही point मतलब अगर सब्सक्राइब तीसरी line भी इस ही point से pass कर रही है तो इसे हम कहेंगे concurrent तो concurrent की condition होती है concurrent की condition के है जो इनके जो coefficient matrix बनता है ना यह 2 minus alpha and 3 यह देखे 2 minus alpha 3 और इसके value के आएंगी 3 2 and 1 और इसमें क्या आएगा alpha minus 1 and 12 ठीक है condition of concurrency है जी यह coefficient matrix का जो determinant that this should be equal to 0 जब 0 की equal रखेंगे अब जस आपको determinant expand करना जब determinant expand करेंगे तो alpha की value मिल जाएगी जो के होगी plus minus 1 तो इसको आपने simplify कर लेना just determinant expand करना है ठीक है जी तो 4.3 और 4.4 में इस तरह के question आपको दिये गए है point of intersection की बात की गई है point of intersection आपको मैं लिख जबता हूं point of intersection find करते हैं 4.4 में तो point of intersection के लिए आपको just simultaneously solve करना होता है point of intersection उनको आपस में solve करें जो भी point मिल जाए आपको दो equation का वो आपको point of intersection होगा इसी तरह angle between two lines angle between two lines इसका भी बड़ा सीधर सा formula है question नहीं में गरवारा मैं आपसर लिख देता हूं कि किस तरह आप दो lines का angle find करने हैं तो दो lines है तो उनकी slope दी होगी tangent theta तो यह जग है जी m2 minus m1 over 1 plus m1 m2 ठीक है जी इसी तरह भी कर सकते है जी m1 minus m2 भी हो सकता है लेकिन वो आपको देखना है कि किस line से किस line की तरफ है अगर यह दो lines है एक line यह है और एक line यह है इसकी slope m1 है और इसकी slope m2 है अगर m1 से m2 का angle हम find करेंगे m1 से m2 तो यह formula बनेगा और अगर m2 से m1 की तरफ चले जाएंगे तो m1 minus m2 हो जाएगा तो इस चीज का क्याल रखना है और अगर वो acute angle पूछना है तो जस्ट आप mod यूज़ कर दें तो आप answer मिल जाएगा ठीक हो गया जी तो इसकी question बड़े simple से आप easily कर सकते हैं ओके जी next है जी area के लिए भी हमने formula हाँ इस question इस exercise में एक area का question भी दिया हुआ है तो भी देख लेते हैं the area of the triangle the area of triangle having vertices is whose vertices are vertices हैं जी minus 4 minus 1 1 2 and 4 minus 3 is option A 15 option B 17 C option 16 या D option आपका area 0 है area का formula भी आपको याद होगा कि अगर vertices दिये हों तो area find करना कोई मुश्किल काम नहीं है तो यह जाएगा जी x1, y1, 1 x2, y2, 1 x3, y3 & 1 तो इस formula से आप area find कर लेंगे यह point दिये हैं आप उट करें determinant expand करें यह answer मिल जाएगा एक और भी है आप अगर 3 x 3 का नहीं करना जाते 2 x 2 का करना है तो वह भी मैं लिख देता हूं जी उसमें जाएगी x1 – x2 & x1 – x3 y1 – y2 & y1 – y3 तो अगर आपको थोड़ा से time save करना है तो आप यह वाला formula भी use कर सकते हैं किसी को भी use करें आपको answer जो मिल जाएगा actually – 17 आएगा चुक्कि एरिया वह negative नहीं होता तो हम इसको positive here consider करेंगे यह जो मैंने second वाला formula लिखा है यह आपकी book में नहीं है ठीक है लेकिन इससे यह short है मतार इधर 3 x 3 का determinant expand करना है लेकिन इधर आपको क्या effect expand करना है 2 x 2 का determinant next जो topic है जी हमारा second degree homogeneous equation है second degree homogeneous equation 4.5 में यह use की गई है तो second degree homogeneous होती क्या है पहले हम वो discuss कर लेते हैं second degree जो general form है वो है ax square plus 2 h x y plus b y square is equal to 0 a b c constant है h b constant है homogeneous equation होती है जिसमें पूरी equation में variables की degree सेम होती है first factor में degree 2 है second में 2 है third में 2 है अगर throughout degree सेम है तो इसे हम कहते है homogeneous equation degree जितनी इसकी power होगी अगर इसको हम mathematical form में लिखे k x ky तो k अगर बाहिर common ले k की power n f of xy तो यह है जिसकी general form इसमें यह जो n होगा यह आपकी nth degree की homogeneous equation है ठीक है याद क्या रखना है आपको इसके अंदर number one यह जो represent कर रही होती है यह pair of lines होती है यह सेकंड डिग्री homogenous equation की चीज़ को रप्षेन कर रही है यह pair of lines passing through origin भी है passing through origin यह उसकी मतलब graph में actually pair of lines कैं होती है दो lines की यह combined equation है पर इसके दरमियान में जाई सीपार तो लाइन the the angle between the lines represented by two x square minus 3xy minus two y square is equal to zero option a 30 डिग्री 45 डिग्री 60 डिग्री या 90 डिग्री तो homogenous equation में जो angle find करते हैं दो lines के दिर्माद में उसके लिए जो formula है tangent theta 2 into h square minus a b over a plus b अब a और b और h की value आपको equation से मिल जेंगी here is उसको general से compare करेंगे 2h की value हो जेगी minus 3 to h की value minus 3 by 2 आजेगी and b is minus 2 ठीक है जी तो values put करें आपको answer मिल जेगा लेकिन उसके लिए कुछ की points है number 1 अगर तो a plus b 0 है जो के हमारे वाले case में r है तो this implies that जो angle बनेगा उनके दर्मियान में वो कितना होगा pi by 2 90 degree के angle होगा और number 2 अगर x square minus a b 0 है मतलब angle find करने से पहले आप ये find कर लिए अगर है तो आपको calculation नहीं करनी पड़ेंगे अगर x square minus a b 0 है तो इसका मतलब उन दो lines के दर्मियान में angle के है 0 है अब देखें a की value 2 है b की value minus 2 है तो इनका sum 0 हो रहा है करेंगे इसी तरह एक question ये भी आ से तो चुके दो lines है तो उसका sum of slope find कर ले sum of slopes of the line sum of slope of the lines represented by 3x square minus 2xy plus 5y square is equal to 0 बताना है जी sum of slope क्यों आएगा 2 by 5 1 by 5 minus 1 by 5 या minus 2 by 5 तो general form second degree homogeneous equation अगर दी हो तो जो sum of slope का formula है वो आपने exercise में लिखा हुआ है मैं दोबारा बताता हूँ वो आता है जी minus 2 h over b h और b आपको वो मिल जाएगा इसी तरह product of the slope का formula भी होता है m1 m2 which is equal to a over b तो हमें sum of slope उचा गया हम यह नहीं करना कि इसकी दो lines बनाए lines बनाने के पाद उनकी slow find करें उनका sum करें नहीं जस्ट यह वहला result यूज़ करें आपको answer मिल जाएगा in case में हमारे पास b की value 5 है और 2 h की value minus 2 है तो यह जब इसको formula यूज़ करेंगे तो आपको a option मिल जाएगा ठीक जी simple आपने इसको इसके साथ general equation के साथ compare करने तो easily answer मिल जाएगा इसी तरह product का formula भी भन सकता है ठीक होगे और जो 4.5 में जो type discuss की गई है वो है जी joint equation जो इस line के perpendicular होगी तो question की statement इस तरह है कुछ joint equation of of lines joint equation of line perpendicular to the lines represented by 3x square minus 2xy plus y square is equal to zero तो यह long question आपको exam में आता है तो मैं option लिख देता हूँ आप इसको simplify कर ले तब तक और answer select कीजिएगा beta option x square plus 2xy plus 3y square is equal to zero c option 3x square plus 2xy minus y square is equal to zero and delta option x square minus 2xy plus 3y square is equal to zero तो यह long question आपको 4.5 में कर देखेंगे तो end वाले दो question है वो इसी तरह के है तो आपने वह lines को find करने के जूत नहीं है इतना time नहीं होगा तो आपने करना क्या है perpendicular equation के लिए direct way है मैं आपको बता जता हूँ यह general form में बताता हूँ अगर इस तरह आपको दीओ और इसके perpendicular lines find करनी है आपको तो आपने क्या करना है A और B को interchange कर देना है यह मैं इसको highlight कर देता हूँ इस A और B को आपने क्या कर देना है interchange कर देना है साइन के साथ interchange करना यह हाल रखना आपने ठीक है तो साइन क्या आदेगा जी बी एक स्क्वेर बी एक स्क्वेर प्लस एवाई स्क्वेर ठीक है यह सा है आपको यह change होगे A और B और जो middle वाली term है उसका sign change कर देंगे तो आपन सर में वाले तो B x square minus 2h x y plus a y square is equal to 0 तो यह जो 99 बनेगी यह perpendicular line होगी तो हम भी इस तरह कर लेते हैं तो यह दख़े A और B को interchange करेंगे कि यह ख़़ी हमारा 4.5 आपने practice कर लेनी है 4.5 जितने भी forms है lines की वह याद रखनी है जितने भी formula बताएं है वह याद रखने है और उन सब का दो दो तीन मजीद mcqs आपने solve कर लेनी है तेंक यू very much